kanpur dehat के शिवली थाना क्षेत्र में एक नाबालिग का शव झाड़ियों में पड़ा मिला। परिजनों की अगर आरोप की बात की जाए तो परिजन लगातार इस बात का आरोप लगा रहे हैं कि बेटी को पहले गांव के ही कुछ लोगों ने ब्लैकमेल किया, उसके कुछ आपत्तिजनक वीडियो बनाए और उसके बाद उसे बुलाकर उसकी हत्या कर दी और इसके साथ ही उसके ऊपर रेप का भी आरोप लगाया जा रहा है। हमारे साथ सांसद जितेंद्र दोहरे साहब हैं, हम उनसे भी एक बार बात कर लेंगे। वो भी यहाँ पर पहुंचे हैं इस मामले को लेकर। जितेंद्र जी, आप kanpur dehat पहुंचे हैं, मामले में परिजनों से बात हुई है, क्या बात सामने निकल कर आई है?
मुझे परिजनों ने यही बताया है और यहाँ की जनता को भी मालूम है कि ये सच्चाई यही है। उस नाबालिग बच्ची के साथ बलात्कार हुआ, वो नग्न अवस्था में झाड़ियों में मिली और उसको जान से जान से मारने का काम किया और जिसने भी जान से मारा है उसके साथ कड़ी कार्रवाई हो। और ये पुलिस जो निष्क्रिय है, पुलिस ये निष्क्रिय है, ये लोग विरोधी हमारे जो भी लोग हैं उनके इशारे पे ये काम कर रहे हैं। ये कोई भी किसी को न्याय नहीं दिलाने का काम करते हैं। मैं सोचता हूँ जिस परिवार को पीड़ित के साथ ये कृत्य हुआ है उसको न्याय दिलाने का काम करें, उसके परिवारीजन को साथ में दे।
न्याय अगर नहीं मिलता तो मामला कहाँ तक जाएगा?
अगर न्याय में नहीं मिलता है तो समाजवादी पार्टी के लोग क्रांति क्रांति लिखने का काम करेंगे, उनको न्याय दिलाने का काम करेंगे।
पुलिस ने कई कई बार एफआईआर जो है, जो प्रार्थना पत्र है, उसको बदला है, आरोप है परिवार वालों का।
जिस पुलिस ने ये इतने दिनों कार्रवाई रोक रखी है, अभी एसपी से मेरी बात हुई कि उन्होंने चौकी इंचार्ज को सस्पेंड कर दिया है और नहीं किया है तो उनको बर्खास्त करने का काम करें, वहाँ के संबंधित थाना इंचार्ज को बर्खास्त करने का काम करें। हम इनकी न्याय, हम इनकी न्यायपूर्वक इनकी लड़ाई लड़ने का काम हम लोग करेंगे।
सरकार नारी सुरक्षा नारी सुरक्षा के दावे सरकार कर रही है, ऐसे में क्या लग रहा है ये घटना क्या क्या दर्शा रही है?
देखो, वो तो कहते हैं कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। प्रदेश में, देश में लाखों हजारों बलात्कार हो चुके हैं, मर्डर हो चुके हैं और ख़ास करके शेड्यूल कास्ट के लिए तो बहुत ज़्यादा ये सरकार बिल्कुल विरोध में काम कर रही है।
तो ये देखिए, ये सांसद जितेंद्र दोहरे हैं और ये पीड़ित बच्ची के परिवार से हैं, इनसे भी एक बार बात कर लेंगे कि मामला पूरा क्या था,
बाबूजी हमारे बिटिया को किडनैप किया है, उसको अपहरण करके उसका बलात्कार किया, बलात्कार करने के बाद उसका मर्डर कर दिया है।
कौन लोग हैं?
हमारे ही जात के, हमारे गांव के ही हैं।
अच्छा अच्छा, अगर हम बात करें तो पुलिस के अनुसार उन लोगों को गिरफ्तार भी किया गया था। किस तारीख का मामला है और किस तारीख को गिरफ्तार किया गया?
दस तारीख को बिटिया मेरी अपहरण हुई है, बारह तारीख को हमने एफआईआर की है। पकड़ने के बाद मुलजिमों को छोड़ दिया गया है, छोड़ने के बाद मर्डर हुआ उसका, उसके बाद कोई कार्रवाई कोई सुनवाई नहीं हुई है।
रेप की भी बात आप लोग कर रहे हैं।
हाँ रेप हुआ नंगे वस्त्र में मेरी बिटिया मिली है तो और क्या रेप नहीं ये क्या है?
तो देखिए, कहीं ना कहीं जो परिवार है वो परेशान है, लगातार इस बात की गुहार लगा रहा है कि उन्हें जिस तरीके का इंसाफ मिलना चाहिए वो इंसाफ नहीं मिल पा रहा है। फिलहाल इस पूरे मामले में नाबालिग दलित बेटी के साथ उसकी हत्या और रेप जैसे मामले की बार जो है वो इस बात का आरोप लगा रहा है। फिलहाल अभी पोस्टमार्टम जो है वो कराया जा रहा है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही रेप की पुष्टि हो पाएगी, लेकिन वहीं दो आरोपियों को फिर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और अब इसमें सियासत भी गर्माती चली जा रही है, क्योंकि इटावा के सांसद जितेंद्र दोहरे भी kanpur dehat पहुंचे थे और परिजनों से मिलकर पुलिस के जो आरोपी जो पुलिसकर्मी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करने की बात भी कही है। फिलहाल अब देखना है कि लगातार जिस सरकार में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के दावे चल रहे हैं, नारी सशक्तिकरण और महिला सुरक्षा के दावे हो रहे हैं, वहां पर लगातार इस तरीके के मामले सामने आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये सरकार की छवि के साथ पुलिस अधिकारियों की कार्यशैली पर कई सवाल खड़े कर रहे हैं। कानपुर से Vikas Dhiman, ABP live.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.